कॉंग्रेस का एक एक कारे करता पूरे देश बर में राउल गांदी जी के खिलाब लड़ाई लड़ेगा ये एक वाइरल वीडियो है राजस्थान तक इस वीडियो की पुष्ठी नहीं करता है तो चलिए अब आपको इनके बारे में बता देते हैं इनका नाम है भावर्शिक भाटी भाटी जी बिकानेर जीले की कोलायत विधान सवा से कॉंग्रेस के टिकट पर चुनाओ जीते हैं और प्रदेश की मौझूदा गहलो सरकार में मंत्री हैं मंत्री भावर्शिंग भाटी का ये वीडियो सोसल मीडिया के साथ ही सियासत में खूब चर्चा में हैं चर्चा की वज़य तो आपने पहले ही सुन ली है चलिए एक बार फिर सुन लीजे हाली में कॉंग्रेस ने जैपुर में महंगाई को लेकर महारैली की थी माना जा रहा था इस महारैली के जर्ये कॉंग्रेस राहूल गांधी की रिलांचिंग करना चाहती है और रैली में राहूल गांधी के महंगाई से इतर बयानों से ये समझा भी जा सकता था अब जिन राहूल गांधी की रिलांचिंग के लिए प्रदेश की गहलो सरकार ने अपना दमखं जोग दिया था प्रदेश के अलावा अन्य प्रदेशों के भी बड़े बड़े चहरों को बुलाया गया ताकि इस महारैली के महामन्थन से कॉंग्रेश को नए महाराज मिल सकें तो भला अब उन्हीं गहलो सरकार के मंत्री जी क्यों राहूल गांधी के खिलाफ एक एक कारेकरता के उतरने का दावा कर रहे हैं राजस्तान तक की टीम ने इस वायरल वीडियो की परताल की तो पता चला ये वीडियो मंत्री भावर सिंग भाटी के जैसल मेर दौरे के उस समय का है जब वो सरकीट हाउस में पत्रगारों से वार्ता कर रहे थे जहां बातों ही बातों में स्लिप आफ टंक हो गया फिलहाल अभी तक इस पर कॉंग्रेस या फिर मंत्री जी की और से कोई बयान नहीं आया है लेकिन सोसल मीडिया से लेकर राजस्तान के सियासी गलियारों में मंत्री भावर सिंग भाटी के इस वीडियो को लेकर खुब सियासी रोटियां पक रही है राजस्तान तक के लिए जैसल मेर से विमल भाटिया की रिपोर्ट राजस्तान उस राजस्तान